Hello everyone and welcome to the classes of Python. तो आज इस क्लास में हम Python के बारे में थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। अब Python होता क्या है? Python is a general purpose high level programming language. दो तरह की लैंग्वेज हमारे पास आती है। पहली आपके पास होती है लो लेवल लैंग्वेजेस, जहाँ पर हम मशीन लैंग्वेजेस के बारे में डिस्कस करते हैं। फिर हमारे पास मिडिल लेवल लैंग्वेजेस होती हैं जिसको बोलते हैं असेंबली लैंग्वेजेस, जैसे असेंबली लैंग्वेजेस को हम लोग यहाँ से यूज़ करते हैं। और फिर हमारे पास हाई लेवल लैंग्वेजेस होती हैं, जैसे हमारे पास COBOL, Fortran, basics, C, C plus plus, Java, Python, ये सभी हाई लेवल लैंग्वेजेस का पार्ट है। We recommend, अगर आप पहली प्रोग्रामिंग आप करना चाहते हैं तो सबसे पहला it always suggest कि आप अपनी जो कोडिंग है, जो प्रैक्टिस आप करेंगे, हम Python से ही हम लोग अब यूज़ करते हैं। इवन अगर आप देखा होगा कई सारे एग्ज़ाम्स हैं जैसे PGT Computer Science है, यानी कि अगर आप इलेवेंथ क्लास में हैं या ट्वेल्थ क्लास में हैं तो अब वहाँ पर Python सिलेबस में आता है। पहले जो सी, सी प्लस प्लस जो कॉन्सेप्ट थे वो के वी एस में आ, आता था, लेकिन अब उसको चेंज कर दिया गया है क्योंकि Python जो है उसको समझना बहुत ज़्यादा कंपैरेटिवली बहुत ज़्यादा ईजी होता है as compare to C language. और Python को हमने इसलिए बनाया था ताकि आप कोड को बहुत ईजीली आप किसको एक्सप्रेस कर पाएँ, किसको समझा पाएँ, और किसी कोड को, किसी कॉन्सेप्ट को बनाने के लिए आपको बहुत ही कम लाइन ऑफ कोड की रिक्वायरमेंट है। एक सिंपल सा एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ से देता हूँ। जैसे हमें हेलो वर्ल्ड का प्रोग्राम आपने देखा होगा, तो हेलो वर्ल्ड का जो प्रोग्राम है ये हम सी लैंग्वेज में या सी प्लस प्लस में ऑलमोस्ट सिमिलर ही कोड यहाँ पर रहेगा। सी, सी प्लस प्लस के अंदर आप चेक करोगे सिर्फ हेलो वर्ल्ड, सिर्फ इस लाइन को रिप्रेजेंट करने के लिए आपको लगभग सिक्स लाइंस की रिक्वायरमेंट है, छः लाइन की रिक्वायरमेंट है। अब वही चीज़ अगर मैं जावा की बात करता हूँ तो जावा में, जावा में भी बहुत सारी, बहुत सारी चीज़ें हमें यहाँ से देखनी पड़ती है। पहले देखना पड़ेगा कि कौन सी हमारी क्लास है, क्लास के अंदर पब्लिक क्या होता है, प्राइवेट क्या होता है, क्या वो स्टैटिक है या नहीं है, और फिर हम यूज़ करते हैं हेलो वर्ल्ड। तो हेलो वर्ल्ड को रिप्रेजेंट करने के लिए भी बहुत सारी चीज़ें को हमें बताने की ज़रूरत होती है, बहुत सारी चीज़ें समझाने की बहुत रिक्वायरमेंट होती है। लेकिन अगर मुझे हेलो वर्ल्ड इन Python अगर मैं यहाँ से यूज़ करूँगा तो आप चेक करो, सिर्फ सिंपल एक लाइन, एक लाइन के अंदर print hello world, that's it. आपको कुछ बनाने की ज़रूरत नहीं है, कुछ चीज़ें देखने की ज़रूरत नहीं है। तो इसी वजह से आप बोल सकते हो कि Python जो है वो बहुत ही ज़्यादा ईजी है as compare to all these three, right. तीनों को आप कंपेयर करो और चेक करो कितनी लाइन ऑफ कोड लग रहा है सिर्फ एक हेलो वर्ल्ड को दिखाने के लिए। तो this is the power of Python. और यही एक रीज़न है जहाँ पर machine learning पे भी हम Python को ही हम लोग यूज़ कर रहे हैं। अब जनरली Python जो है हमारे पास दो तरह के वर्जन्स हैं Python के, एक है हमारे पास Python 2 और दूसरा है हमारे पास Python 3।
हम लोग जो कोडिंग करेंगे, जो हमारे सब्जेक्ट हम क्लासेस हम लोग देंगे, वहाँ पर हम python 3 की क्लासेस को हम लोग यहाँ से कवर करेंगे। अब एक डिफरेंस है दोनों के अंदर। जनरली जो python 2 है उसके अंदर हम जो बहुत लीगेसी यानी कि जो पुराने फाइल्स हैं, जो कोड है वो हम python 2 में यूज़ हुआ करते थे। उसका जो लाइब्रेरी है वो बहुत ज़्यादा अलग है as compare to Python 3, क्योंकि जो लाइब्रेरीज़ है वो थोड़ा अलग है, डिफरेंट है। इवन python 2 पे हम एस्काई कोड को यूज़ करते थे, लेकिन python 3 पे यूनिकोड को यूज़ करता है। यानी कि जो एस्काई कोड है जनरली वो वन बाइट के आसपास होता है, लेकिन यूनिकोड जो है वो टू बाइट्स के आसपास रहता है। फिर python 2 जो है एक सेम वैल्यू को रिप्रेजेंट करने के लिए, जैसे 5 डिवाइड बाई 2 आप करोगे तो उसकी जो वैल्यू है कि वो इंटीजर वैल्यू यहाँ से निकलेगी, जिसकी वैल्यू 2 निकलेगी। लेकिन अगर मैं 5 बाई 2 अगर हम लोग करेंगे python 3 तो इसकी वैल्यू जो वैल्यू जो निकलेगी वो 2.5 होगी, राइट। जो एक्सपेक्टेड जो हम लोग ह्यूमन जो हम लोग यूज़ करते हैं तो वही सेम चीज़ यहाँ से यूज़ करते हैं। तो you can see तो ह्यूज डिफरेंस, मतलब थोड़ा सा डिफरेंस है python 2 और python 3 में, लेकिन हमारी क्लासेस पे हम python 3 को ही यहाँ से यूज़ करने वाले हैं। अब बहुत सारे फीचर जो हैं हमने बहुत सारे लैंग्वेजेस से हमने python पे यूज़ किया है। जैसे अपने फंक्शनल प्रोग्रामिंग के जो कॉन्सेप्ट है वो उसके जो फीचर्स हैं वो सभी python में यूज़ किया गया है, ताकि कोड को बहुत ईजीली हम उसको रिप्रेजेंट कर पाएँ। उसी तरीके से जो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड की जो पावर है वो भी हम python में यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा जो स्क्रिप्ट लैंग्वेजेस हैं जैसे पर्ल है, जावा स्क्रिप्ट है या फिर शेल स्क्रिप्ट है, उन सब की जो फीचर्स है वो सभी python में अवेलेबल है। इवन बहुत सारे फीचर जो है मॉड्यूला 3 एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज थी, वहाँ के की जो फीचर्स है वो भी python पे ही यूज़ होते हैं। तो ये चार चीज़ें, चार चीज़ों को हमने यूज़ किया है ताकि हम python को हम उसको डेवलप कर पाएँ। उसको इस बेसिस पर उन्होंने बनाया था, उसके ये सारे फीचर जो है वो python में अवेलेबल हैं। उसके अलावा जब हमने python को पहली बार बनाया था ना, तो आपको पता है कि सी प्रोग्रामिंग जो है नाइनटीन सेवेंटीज़ में पहली बार सी प्रोग्रामिंग को ओपन किया था, राइट, फॉर एवरीवन। तो नाइनटीन सेवेंटीज़ यानी कि आज से लगभग पचास साल पहले, फिफ्टी ईयर्स एगो। तो अब वही जो फीचर्स जो है, मतलब जो उसका सिंटैक्स है वो बहुत ईजी था किसी भी चीज़ को करने के लिए। तो इसी वजह से हमने जो python का जो सिंटैक्स है वो भी सी के बेसिस पर ही हमने बनाया है, क्योंकि आपको पता है कि ज़्यादातर कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं और बहुत सारी लैंग्वेजेस हैं। इवन अगर आप चेक करोगे जावा का जो सिंटैक्स है बिल्कुल सिमिलर है सी से ही। तो वही चीज़ें python में भी सेम इसी बेसिस पर python के जो सिंटैक्स है बिल्कुल सी लैंग्वेज के जैसा ही रहता है।
अब जो Python है वो कहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं, बहुत सारी जगह, सो मेनी लोकेशंस। जैसे अगर आप डेस्कटॉप एप्लीकेशंस आप बनाना चाहते हैं तब भी आप Python यूज़ करेंगे। आप वेब एप्लीकेशंस आप बनाना चाहते हैं तब भी आप Python यूज़ करने वाले हैं। अगर आप डेटाबेस एप्लीकेशंस यूज़ करने वाले हैं तब भी आप Python यूज़ करने वाले हैं। अगर आप नेटवर्क प्रोग्रामिंग करना चाहते हैं या फिर गेम्स बनाना चाहते हैं या फिर डेटा एनालिसिस आप करना चाहते हैं तो उसके लिए भी Python का कोड ही यूज़ होता है। और इस समय पर बहुत जो ट्रेंड है वो बहुत ज़्यादा है, वो है machine learning और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो machine learning, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो इम्प्लीमेंटेशंस जो है वो Python पे ही हम लोग जनरली यूज़ करते हैं, क्योंकि Python is very easy to code. आप कुछ ही किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बहुत ही कम कोड की रिक्वायरमेंट होगी और बहुत ईजीली आप इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हो। तो इसी वजह से हर जगह पर Python को हम लोग यूज़ कर रहे हैं। अब एक सिंपल एप्लीकेशन, मैं एक, एक सिंपल आइडिया मैं आपको यहाँ से दे रहा हूँ। जनरली गूगल का जो कोडिंग है, गूगल एंड यूट्यूब, वो दोनों चीज़ों के अंदर Python कोड को यूज़ करते हैं। इसके अलावा अगर आप नासा आपने देखा होगा, नासा या फिर न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज, इसके अंदर भी Python का ही कोड यूज़ किया गया है। और इंडिया की जो टॉप, वर्ल्ड की जो टॉप सॉफ्टवेयर कंपनीज़ हैं, जैसे गूगल है, माइक्रोसॉफ्ट है, आईबीएम है, याहू है, वो सभी Python को ही यूज़ करते हैं। That is why we say Python is so powerful. और इस समय पर काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेजेस हैं, स्कूल्स हैं, वो पहले सी और सी प्लस प्लस की जगह पर अब वो Python को ही यूज़ कर रहे हैं। Okay, now let's meet in the next session.